दोस्तों कैसे हैं आप आई होप आप सोई लिए बहुत अच्छे होंगे जहां दोस्तों आपका डिश्टा अलतलम बहुत बहुत स्वागत है तो आज मुने थमने देखी लिया होगा आज हम बात करने वाले हैं पोर्ट रोकेफ्ट के बारे में जो भी लोग 90 डेस के अंदर पोर्ट कराना चाहते अपनी सिम को जैसे कभी भी हाल ही में हुआ है कि जब रिचार्जे से महंगे हुए तो बहुत सारी लोगों ने जो है आर सौक में आके या किसी भी कारणवास बियस लिए पोर्ट करा लिए क्योंके वहाँ पे प्लांट सस्ते थे तो पोर्ट करा है कि आप अपने सेम को 90 डेस के अंडर किसी दूसरे नेटवर्क में पोर्ट करा पाएंगे उसी के माज़ा माज़ा में इस वीडियो मात करने वाले हैं जहां तो दोस्तों को सीधे सीधे बता दू जो ट्राई है जो कि जिसके अंदर अगर सारी टेलिकॉम कंपनी जाती है जिनके अंडर गर्त ही आप उनको काम करना रहता है तो ट्राई में सीधे सीधे बोल लगा है अगर आप किसी एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क में स्विच करना चाते है तो आपको उसके लिए कम से कम 90 डेस तक उस सिम को यूश करना पड़ेगा यानि कि 90 दिन के दीजिए जिससे कहें पोड करा सकते है तो आपको वेट ही करना होगा अगर आपको चांच ज्ktor दिक्क्त आ रहे हैं तो लेकिन आप सोचें को पोड करान पयासा बिए पर नंती डेस requesting two bes guilt करने के लिए अगर आपके 90 दिन complete हो गया है तो आपको अपने फोन से एक message send करना होता है आपको अपने फोन में 1900 पर एक message करना जाएगा उसमें लिखना होगा capital letter में और टी space देन आपका mobile number जिसको आप port करना तो भाई आपको बता दी भाई वीडियो अच्छे लगी तो लाइक कीजिएगा और अभी तक आप यही सोच रहे हैं कि साथ कुछ तरीका होगी 90 दिन में port करना सब्सक्राइब अभी तरीका नहीं है जिससे आप port करा सकें तो भाई आज की वीडियो में इतना है मिलते हैं ने सब्सक्राइब अबसक्राइब